राजनीति विज्ञान विषय में आज हम प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, सहायक अध्यापक नागरिक शास्त्र, सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान, UGC NET, state SET, PhD, assistant professor आदि प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने के लिए आज हम पीएचडी एमफिल परीक्षा वर्ष 2018 का प्रश्न पत्र हल करेंगे। इसका पहला प्रश्न है, हंस मार्गेंथाउ द्वारा लिखित पुस्तक का पूर्ण शीर्षक क्या है? हंस मार्गेंथाउ ने एक किताब लिखी थी पॉलिटिक्स अमंग नेशन, उस किताब का पूरा नाम क्या है? यहाँ पर चार विकल्प हैं, पॉलिटिक्स अमंग नेशन, दूसरा है politics among nation the struggle for power, तीसरी किताब है, तीसरी नाम, तीसरा नाम है politics among nation the struggle for peace, और चौथा दिया है विकल्प politics among nation the struggle for power and peace. जब हम बात करते हैं हंस मार्गेंथाउ की किताब का, तो उन्होंने किताब लिखी थी politics among nation the struggle for power and peace. ये किताब वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस में लिखी गई है। हंस मार्गेंथाउ यथार्थवादी यानी कि रियलिज्म से संबंधित विचारक हैं। अगला प्रश्न है, सही मिलान कीजिए। यहाँ पर सूची एक में थ्योरी और उपागम है और सूची दो में जो है उनके विचारकों के नाम हैं। तो इसको आप हिंदी में देखेंगे। सूची एक में निर्णय निर्माण, व्यवस्था सिद्धांत, संप्रेषण सिद्धांत और आदर्शवादी सिद्धांत या उपागम है और सूची दो में इनके विचारकों के नाम है। जब हम निर्णय निर्माण सिद्धांत की बात करते हैं तो रिचर्ड स्नाइडर, तो यहाँ पर एक का मिलान दो से करना है। जब हम व्यवस्था सिद्धांत की बात करते हैं मॉर्टन कैपलोन ने दिया था। जब हम संप्रेषण की बात करते हैं कार्ल डाइच, और जब हम आइडियलिज्म की बात करते हैं तो माइकल डॉयल जो है आदर्शवादी विचारक हैं। तो इस तरह से इसका जो सही विकल्प होगा वो होगा आपका पहले का बी, दूसरे का ए, तीसरे का डी, चौथे का सी। तो यानी कि यहाँ पर विकल्प चार, पहले का बी, दूसरे का ए, तीसरे का डी, चौथे का सी जो है इसका सही उत्तर है, विकल्प चार वाला। अगला प्रश्न है, शून्य योग खेल नियम में से किसे रेखांकित करता है? हम जानते हैं रा, राजनीति विज्ञान में जो गेम थ्योरी है उसमें एक शून्य योगफल खेल सिद्धांत होता है। उसमें ये कहा जाता है कि हानि एवं लाभ जो है उसमें शून्य रहते हैं, यानी कि यहाँ पर विकल्प ए हानि और लाभ को जोड़ा जाएगा तो यह शून्य होगा, यही जीरो सम गेम होता है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, यदि स्वतंत्रता चाहिए तो असुरक्षा के लिए तत्पर रहना चाहिए, निम्न में से किससे संबंधित है? यानी कि यहाँ पर यथार्थवाद के चार प्रकार दिए हैं, परंपरागत यथार्थवाद, आक्रामक यथार्थवाद, संरचनात्मक यथार्थवाद, रक्षात्मक उपागम यथार्थवाद। तो हमें बताना है कि यह कथन यदि स्वतंत्रता चाहिए तो असुरक्षा के लिए तत्पर रहना चाहिए, ये किससे संबंधित है? इसका जो सही उत्तर है वो है आपका विकल्प सी, संरचनात्मक उपा रियलिज्म, यानी कि स्ट्रक्चरल रियलिज्म से संबंधित यह कथन है। तो विकल्प तीन इसका सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है, ट्रूमैन सिद्धांत निम्न में से किससे संबंधित है? ट्रूमैन सिद्धांत हम जानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब शीत युद्ध चल रहा था तो उस समय ट्रूमैन सिद्धांत अमेरिका द्वारा अपनाई गई एक नीति थी, जिसके तहत उन्होंने जो गरीब देश थे, जो लोकतांत्रिक देश थे, उनको मदद करने की कोशिश की ताकि वहां पर साम्यवाद के प्रसार को रोका जा सके। तो हैरी एस ट्रूमैन ने यह सिद्धांत दिया था, ट्रूमैन सिद्धांत उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो साम्यवाद के प्रसार को रोकने के लिए अमेरिका द्वारा जो लोकतांत्रिक देश थे उन पर जो है एक किस्म का इसे हस्तक्षेप भी माना जा सकता है ताकि वो उनको साम्यवाद के प्रसार से रोका जा सके। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस सदस्य देश के बहिर्गमन ने जी एट को जी सेवन में परिवर्तित कर दिया? इसके विकल्प हैं फ्रांस, जर्मनी, इटली, रूस। इसका सही उत्तर है रूस। रूस जो है 2014 में इससे बाहर हो गया था, फिर जो है जी एट जो है जी सेवन में बदल गया था। तो इसमें जो देश हैं जी सेवन में, जो अब जी सेवन बचा है, फ्रांस, जर्मनी, इटली, उसके बाद यूके, फिर आपका जापान और आपका यूएस और कनाडा, यूएस और कनाडा। तो इतने देश हैं। पुनः सुन लीजिए, France, Germany, Italy, UK, Japan और यूएस और कनाडा। अब वर्तमान में इसके सात देश हैं और रशिया इससे बाहर हो गया है 2014 में। रशिया जो बाहर हुआ था वो क्रीमिया में हस्तक्षेप के कारण बाहर हुआ था। तो यहाँ पर रूस के बाहर होने का कारण जो है क्रीमिया में उसका इंटरवेंशन या हस्तक्षेप है। अगला प्रश्न है, निम्न में से संयुक्त राष्ट्र का सबसे नवीनतम सदस्य कौन सा है? इसके विकल्प हैं पलाऊ, सर्बिया, लिस्टेनस्टाइन, दक्षिणी सूडान। तो इसका सही उत्तर है 2011 में दक्षिणी सूडान जो है इसका आ, सबसे नवीनतम देश है। यहाँ पर एक देश आया पलाऊ। आप जानते हैं कि पलाऊ जो है उन्नीस सौ चौरानबे तक, इस देश के बारे में थोड़ा जान लीजिए। पलाऊ जो है उन्नीस सौ चौरानबे तक जो है वो न्यास परिषद का सदस्य था, न्यास परिषद था। तो उन्नीस सौ चौरानबे में जब पलाऊ जो है पूर्ण रूप से आ, अपने पैरों पर खड़ा हो गया, या हम ये कह सकते हैं कि वो अपने आप को खुद विकास की ओर चलने के लिए तैयार हो गया, तो फिर उसको न्यास सदस्य से बाहर निकाल दिया गया। वर्तमान में यानी कि उन्नीस सौ चौरानवे के बाद जो न्यास परिषद है संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग जो है वो एक किस्म से निष्क्रिय है, वो काम नहीं कर रहा है। तो कभी-कभी प्रश्न आता है कि कौन सा अंग संयुक्त राष्ट्र का संघ का ऐसा है कि जो आप काम नहीं कर रहा है, तो न्यास परिषद है, और अंतिम न्यास जो था वो पलाऊ था। ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, तीसरी दुनिया के देशों को अब कहा जाता है। इसके विकल्प हैं वैश्विक दक्षिण राज्य, विकासशील राज्य, दक्षिण के राज्य, दक्षिणी राज्य। तो तीसरी दुनिया के देशों को अब जो कहा जाता है वो ग्लोबल साउथ स्टेट कहा जाता है, दक्षिण के देश कहा जाता है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। तो इसको अंग्रेजी में देख लीजिए आप, global countries of global south, countries of global south जो है वो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज कहलाती हैं। अब यहाँ पर एक विवाद आपने अक्सर सुना होगा दक्षिण, उत्तर और दक्षिण का। आप जानते हैं कि उत्तर और दक्षिण संवाद की जब बात आती है, उत्तर और दक्षिण, तो उत्तर में वो देश हैं जो विकसित देश हैं और दक्षिण में विकासशील देश हैं। तो उत्तर में विकसित देश और दक्षिण में विकासशील देश आते हैं और वैश्विक दक्षिण राज्य हैं वो तीसरी दुनिया के देश कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के उस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का नाम बताइए जिसमें मलक्का जलडमरू मध्य तक लक्ष्य की क्षमता है। तो इस यहाँ पर चार विकल्प हैं, ब्रह्मोस, पृथ्वी थर्ड, अग्नि टू, निर्भय। तो इसका सही उत्तर है ब्रह्मोस। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है 1990 दशक की भारत की पूर्व दृश्य नीति यानी कि लुक ईस्ट पॉलिसी रूपांतरित हुई है। वो किसमें रूपांतरित हुई है? इसके विकल्प हैं act east policy, open east policy, co opt east act policy, none of the above. तो इसका सही उत्तर है 2014 में जब नरेंद्र मोदी की सरकार आई थी तो उन्होंने लुक ईस्ट पॉलिसी को एक्ट ईस्ट पॉलिसी में बदल दिया है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा महात्मा गांधी के संबंध में सत्य नहीं है? पहला है, राज्य हिंसा पर आधारित है। दूसरा है, राज्य को वर्तमान परिस्थितियों में समाप्त नहीं किया जा सकता है। तीसरा है, राज्य की सत्ता एवं व्यक्ति की स्वतंत्रता में स्वाभाविक विरोध है। चौथा है, राज्य का उद्देश्य सर्वोदय है। तो जब आप महात्मा गांधी के विचारों को पढ़ेंगे तो उन्होंने राज्य को हिंसा पर आधारित बताया है। उन्होंने कहा है कि राज्य की सत्ता एवं व्यक्ति की स्वतंत्रता में सर्वाधिक विरोध है और राज्य का उद्देश्य सर्वोदय है। यहाँ पर ये जो चौथा वाला है ये थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है कि राज्य का उद्देश्य सर्वोदय है। एक तरफ से बात कर राज्य को कोई हिंसा मानते हैं, दूसरा वो उसका उद्देश्य सर्वोदय कहते हैं, तो ये थोड़ा डाउटफुल है। और दूसरा, राज्य को वर्तमान परिस्थितियों में समाप्त नहीं किया जाता है, ये भी ठीक कहते हो कि एकदम से उसको समाप्त नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर विकल्प चार इसका सही उत्तर हो सकता है। ये थोड़ा सा डाउटफुल है, इसको एक बार आप चेक भी कीजिएगा अन्य माध्यमों से, इसमें कौन सा कथन सही हो सकता है। मेरे हिसाब से यहाँ पर चौथा जो राज्य का उद्देश्य सर्वोदय है, वो महात्मा गांधी जब राज्य को हिंसा पर आधारित मान रहे हैं तो उसका उद्देश्य सर्वोदय, ये थोड़ा सा कंट्राडिक्शन वाला है पहला और चौथा कथन। बाकी तीनों कथन एक जैसे लग रहे हैं। पहला राज्य हिंसा पर आधारित है, दूसरा राज्य को वर्तमान परिस्थितियों में समाप्त नहीं किया जाता है, और तीसरा राज्य की सत्ता में व्यक्ति की सत्ता में सर्वाधिक विरोध है। तो ये तीनों तो एक जैसे लग रहे हैं, लेकिन राज्य का उद्देश्य सर्वोदय है तो यहाँ पर पहला और चौथा जो है कंट्राडिक्शन में आ जाएगा, विरोधाभासी हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के प्रारंभिक काल में इसे निम्न में से किस रूप में संबोधित किया जाता था? इसके विकल्प हैं उधार का थैला, दूसरा है अधिवक्ताओं का स्वर्ग, तीसरा है संघीय शरीर एकात्मक आत्मा, चौथा है उपरोक्त सभी। आप जानते हैं कि भारत का जब संविधान बना था तो उसमें कई देशों से हमने प्रावधान लिए थे, तो उसे उधार का थैला जो है कहा गया। अधिवक्ताओं का वर्चस्व या उनकी जो भाषा है वो इस तरह से है कि वो अधिवक्ताओं की ही समझ में आए। अधिवक्ताओं का वर्चस्व रहा है संविधान निर्माण में भी, तो कहीं ना कहीं अधिवक्ताओं का स्वर्ग है। संघीय शरीर एकात्मक आत्मा ये भी है क्योंकि भारतीय संविधान में संघीय और एकात्मक दोनों विशेषताएं पाई जाती हैं। तो यहाँ पर विकल्प चार उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, भारत द्वारा अन्य संविधानों से अंगीकृत लक्षणों के संदर्भ में अनुचित युग्म ज्ञात कीजिए। इसके विकल्प हैं, पहला है राज्य के नीति से सिद्धांत आयरिश संविधान से, बिल्कुल सही है। दूसरा मौलिक कर्तव्य, हमने बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़े थे अपने संविधान में, भूतपूर्व सोवियत संघ से लिए थे, बिल्कुल सही है। समवर्ती सूची हमने ऑस्ट्रेलिया से ली है, ये भी सही है। लेकिन न्यायिक सक्रियता ये हमने यूएसए से नहीं ले रखी है, ये बिल्कुल गलत है। जो न्यायिक सक्रियता है वो पीआईएल से उसका सीधा संबंध है। जैसे जैसे पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन आता रहा, न्यायपालिका हमारी सक्रिय होते रही, तो ये हमारे ही जो न्यायिक वाद आई उससे हमारी न्यायिक सक्रियता बढ़ती रही है। तो ये चौथा वाला सही नहीं है। हाँ, अगर मौलिक अधिकार की बात आती तो यूएसए होता, यहाँ पर विकल्प चार इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, 2002 में निम्न में से किस मौलिक कर्तव्य को भारतीय संविधान में सम्मिलित किया गया? इसके विकल्प हैं, पहला है अभिभावक पब्लिक संरक्षक का कर्तव्य है कि वह छह से चौदह वर्ष तक की आयु के बालक को शिक्षा के अवसर प्रदान करें। दूसरा है राज्य का कर्तव्य है कि छह से चौदह वर्ष तक की आयु के बालक को शिक्षा के अवसर प्रदान करें। तीसरा है सरकार का कर्तव्य है कि छह से चौदह वर्ष तक की आयु के बालक को शिक्षा के अवसर प्रदान करें। चौथा है सभी का कर्तव्य है कि छह से चौदह वर्ष तक की आयु के बालक को शिक्षा के अवसर प्रदान करें। तो जो एटी सिक्सवां, अब पहले आपको यहाँ ये ध्यान देना पड़ेगा, एटी सिक्सवां संविधान संशोधन हुआ था वर्ष 2002 में, तो उसमें आर्टिकल 21 का ए जोड़ा गया था, जिसमें शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया था कि छह से चौदह साल तक के बच्चों को शिक्षा देना उनका मौलिक अधिकार है। तो जब बात आती है मौलिक कर्तव्य की, तो उसमें अभिभावक ऑब्लिक संसद संरक्षक का कर्तव्य है, पेरेंट्स का कर्तव्य है। तो यहाँ पर पहला वाला कथन जो है कि अभिभावक ऑब्लिक संरक्षक का कर्तव्य है कि छह से चौदह तक की आयु के बालक को शिक्षा के अवसर प्रदान करें, ये मौलिक कर्तव्य में जोड़ा गया था। इस तरह से जो हमारे पहले दस थे मौलिक कर्तव्य, वो ग्यारह हो गए वर्ष 2002 में। तो विकल्प पहला इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से क्या भारतीय संसदीय व्यवस्था का योगदान है? इसके विकल्प हैं शून्यकाल, प्रश्नकाल, संयुक्त सत्र, स्थगन प्रस्ताव। तो जो भारतीय संसदीय व्यवस्था की देन है वो है आपका ज़ीरो ओवर शून्यकाल। विकल्प एक इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों की न्यायिक समीक्षा यानी कि जुडिशल रिव्यू की शक्ति से संबद्ध हैं? इसके विकल्प हैं अनुच्छेद बत्तीस और दो सौ सत्ताईस, दूसरा अनुच्छेद बत्तीस और दो सौ छब्बीस, तीसरा अनुच्छेद तेरह और बत्तीस और चौथा अनुच्छेद तेरह और दो सौ छब्बीस। ये बड़ा कॉमन प्रश्न है, आप जानते हैं अनुच्छेद बत्तीस और दो सौ छब्बीस, दो सौ बत्तीस के तहत जो है जुडिशल रिव्यू का अधिकार जो है सर्वोच्च न्यायालय को है और वहीं उच्च न्यायालय को अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत है। तो यहाँ पर दो वाला विकल्प सही है, आर्टिकल 32 एंड आर्टिकल 226। अगला प्रश्न है, द्वितीय लोकतांत्रिक लहर संकल्पना निम्न में से किसकी बढ़ती सहभागिता से संबंधित है? इसके विकल्प हैं युवा, मध्यम वर्ग, श्रमिक और कृषक, पिछड़ी जातियाँ और वर्ग। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जो सेकंड लोकतांत्रिक या डेमोक्रेटिक अब सर की हम बात करते हैं तो पिछड़ी जातियों यानी और वर्ग से संबंधित है। विकल्प चार इसका सही उत्तर होगा। तो आपको थोड़ा याद रखना है।
द्वितीय लोकतांत्रिक लहर की संकल्पना जो है वो पिछड़ी जातियों और वर्ग से संबंधित है। किस तरह से 1970 के दशक के बाद जो है भारत में पिछड़ी जातियों ने भारत की राजनीतिक जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया है उसमें किस तरह से उनका पार्टिसिपेशन बढ़ा हुआ है। अन्य पिछड़ा वर्ग को लेकर ये प्रश्न है। अगला प्रश्न है, सही मिलान कीजिए। यहाँ पर सूची एक में भारतीय संविधान के विषय हैं, कमीशन है और सूची दो में उनसे संबंधित आर्टिकल है। पहला है, ये प्रश्न इंग्लिश में ही है, UPSC Union Public Service Commission article 315 बिल्कुल सही है, आर्टिकल 315 में आता है। National Commission for SC and ST 338 में आता है, फाइनेंस कमीशन 280 में आता है और इलेक्शन कमीशन 324 में आता है। तो एक दो तीन चार इसका सही उत्तर होगा, एक दो तीन चार पहला ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, ग्रामीण शासन में पेशा, पेशा जो शब्दावली है पीएसए वो क्या डिनोट करती है? तो ये प्रश्न कई बार हम पढ़ चुके हैं। उन्नीस सौ छियानवे में, 1996 में पेशा आया था, जो हमारे शेड्यूल ट्राइब्स एरिया हैं उनके लिए आया था। तो यहाँ पर विकल्प दो, Panchayat extension to the schedule areas act, तो यहाँ पर विकल्प दो जो है इसका सही उत्तर होगा, विकल्प दो। इसकी फुल फॉर्म है Panchayat extension to the schedule areas act. अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन किसान मुद्दों से संबंधित नहीं है? यहाँ पर चार व्यक्ति विशेष के नाम है, हमें बताना है कि किसका संबंध किसान मुद्दों से नहीं है। पहले हैं शरद जोशी, दूसरे हैं महेंद्र सिंह टिकैत, तीसरे हैं दत्ता सामंत, चौथे हैं भूपेंद्र सिंह मान। तो शरद जोशी, महेंद्र सिंह टिकैत और भूपेंद्र सिंह मान, ये तीनों जो हैं किसान मुद्दों से संबंधित व्यक्ति हैं। लेकिन जो जब हम बात करते हैं दत्ता सामंत की, तो इनका संबंध जो है वो ट्रेड यूनियन से रहा है। तो विकल्प तीन जो है इसका सही उत्तर होगा कि जो दत्ता सामंत है इनका जो संबंध रहा है वो ट्रेड यूनियन से रहा है। महाराष्ट्र के ये पॉलिटिशियन रहे हैं दत्ता सामंत, तो विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, ब्लैक बॉक्स संकल्पना अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के किस सिद्धांत से संबंधित है? इसके विकल्प हैं आदर्शवादी, नारीवादी, नव यथार्थवादी, नव अपरिवर्तनवादी। जो ब्लैक बॉक्स, जो ब्लैक सॉरी हाँ ब्लैक बॉक्स संकल्पना है वो नव यथार्थवादी से संबंधित है, न्यू रियलिस्टिक से संबंधित है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, यहाँ पर ऑथर्स और किताब, किताबों के नाम लिखे हैं, तो हमें इनका सही मिलान करना है। हाँ, लेखकों में Jagdish Bhagwati, Daniel Bell, Joseph Stiglitz, Robert Gilpin, ये किताबें कई बार मैंने अपनी PRACTICE SET में करा रखी हैं। जब हम बात करते हैं जगदीश भगवती की, तो उनकी जो किताब है इन डिफेंस ऑफ ग्लोबलाइजेशन। जब हम डेनियल बेल की बात करते हैं एंड ऑफ आइडियोलॉजी।
विचारधारा का अंत इन्होंने किताब लिखी है डेनियल वेल ने। जब हम बात करते हैं जोसेफ स्टिग्लिट्ज़ की तो उन्होंने ग्लोबलाइजेशन एंड इट्स डिसकंटेंट्स किताब लिखी है और गिलपिन की जो किताब है the political economy of international relation है। तो इन किताबों को आप अंग्रेजी में भी नोट कीजिएगा और यहाँ से इनके मिलान की कोशिश कीजिएगा। Jagdish Bhagwati in defence of globalisation, Daniel Weil end of ideology, Joseph Stiglitz globalisation and its discontents और Robert Gilpin the political economy of international relation. English में भी याद कीजिएगा, कई बार किताबों के नाम केवल इंग्लिश में दिए रहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा देतांत यानी कि डेटेंट के संबंध में सत्य है? पहला विकल्प है संयुक्त राज्य और भूतपूर्व सोवियत संघ के मध्य शीत युद्ध का प्रारंभ, दूसरा धुरी राष्ट्रों और मित्र राष्ट्रों के मध्य द्वितीय विश्व युद्ध का अंत, तीसरा है शीत युद्ध का अंत और भूतपूर्व सोवियत संघ का विघटन, चौथा है शीत युद्ध के दौरान संयुक्त राज्य और भूतपूर्व सोवियत संघ के मध्य तनावपूर्ण संबंधों में शिथिलता। तो आप जानते हैं कि जब शीत युद्ध चल रहा था तो शीत युद्ध के बीच में एक दौर ऐसा भी आया जब संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ के मध्य जो तनाव चल रहे थे उनमें शिथिलता आई। तो यहाँ पर विकल्प चार जो है ये डेटेंट की स्थिति कहलाती है, शिथिलता वाली स्थिति कहलाती है। विकल्प चार इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन की उत्पत्ति परिणाम है, यानी कि जो डब्ल्यूटीओ बना है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बना है, वो किसके परिणाम स्वरूप बना है? इसके विकल्प हैं उरुग्वे दौर वार्ता, दोहा विकास एजेंडा, बाली वार्ता, कोपेनहेगन वार्ता। आप जानते हैं कि विश्व व्यापार संगठन की जो उत्पत्ति हुई है वो उरुग्वे दौर से हुई है। उन्नीस सौ छियासी से लेकर उन्नीस सौ चौरानवे तक ये उरुग्वे दौर चला था, तो उससे जो है विश्व व्यापार संगठन बना था एक जनवरी उन्नीस सौ पिचानवे को। इस पर हम कई बार चर्चा कर चुके हैं। अगला प्रश्न है, चियांग माई इनिशिएटिव जो एक बहुपक्षीय मुद्रा विनिमय है, निम्न में से किन देशों से संबंधित है? तो यहाँ पर हमको बताना है कि जो चियांग माई इनिशिएटिव्स वाली बात आई थी, वो इनिशिएटिव था जो एक बहुपक्षीय मुद्रा विनिमय था, वो किन देशों से संबंधित था। तो यहाँ पर जो सेट बना रखे हैं, पहला है चीन, जापान, दक्षिण कोरिया, दूसरा है दक्षिण कोरिया, चीन, यूके, तीसरा है जापान, दक्षिण कोरिया, भारत, चौथा विकल्प है भूटान, बांग्लादेश, चीन। तो चियांग माई जो इनिशिएटिव था वो एक बहुपक्षीय मुद्रा विनिमय, वो चीन, जापान और दक्षिण कोरिया। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, दक्षेस के करंट सेक्रेटरी जनरल कौन है? तो यहाँ पर जो नाम दे रखे हैं, अर्जुन बहादुर थापा, अमजद हुसैन बिसाइल, अहमद सलीम और खीलकांत शर्मा। ये करंट का क्वेश्चन है। तो वर्तमान में जो इसके जनरल सेक्रेटरी हैं वो गोलम सारवर हैं, 2023 में बने थे। ये करंट का क्वेश्चन है। और जब भी पेपर हुआ था उस समय अमजद हुसैन बिसाइल विकल्प दो जो है समय इसके अध्यक्ष जो है जनरल सेक्रेटरी थे।
अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सौर मैत्री संबंध का मुख्यालय स्थित है, यानी कि एक इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? बहुत अच्छा प्रश्न है। इसके विकल्प हैं पेरिस, हरियाणा, माराकेश, बाली। तो इसका सही उत्तर है हरियाणा में। जो अंतर्राष्ट्रीय सोलर अलायंस बना है, सौर मैत्री संबंध बना है, उसका मुख्यालय हरियाणा में स्थित है। अगला प्रश्न है, मध्यस्थता, संराधन, अधिनिर्णय और विवाचन। ये कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि mediation, conciliation, adjudication and arbitration, ये किस क्या मेथड है, ये विधियाँ क्या है? पहला विकल्प है सामूहिक सुरक्षा के, दूसरा है शक्ति संतुलन के, तीसरा है विवादों का शांतिपूर्ण समाधान के, और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो ये आ, सब कुछ दिए हुए यहाँ पर मध्यस्थता करना, संराधन करना, अधिनिर्णय करना और विवाचन करना, ये विवादों के शांतिपूर्ण समाधान के लिए बने हैं। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से स्मार्ट पावर शब्दावली के जनक हैं। इसके विकल्प हैं Hedley Bull, Joseph Nye, Cynthia Weaver, Chris Crown. तो अब यहाँ पर एक नया शब्द स्मार्ट पावर आया है। आपने हार्ड पावर सुना है, आपने सॉफ्ट पावर सुना है, तो हार्ड पावर और सॉफ्ट पावर दोनों को मिलाकर एक नई शब्दावली आई है जिसे हम बोलते हैं स्मार्ट पावर। तो ये जो दिया गया है ये शब्द, ये जोसेफ नाई के द्वारा दिया गया है। विकल्प दो इसका सही है, ट्वेंटी नाइन का बी। अगला प्रश्न है, नरेंद्र मोदी निम्न में से किस राष्ट्र की यात्रा करने वाले भारत के प्रथम प्रधानमंत्री हैं? इसके विकल्प हैं मंगोलिया, इजराइल, फिलिस्तीन, उपरोक्त सभी। तो नरेंद्र मोदी मंगोलिया, इजराइल, फिलिस्तीन इन सब की यात्रा करने वाले पहले प्रधानमंत्री है। विकल्प चार उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अंग कौटिल्य द्वारा रेखांकित सप्तांग सिद्धांत में वर्णित नहीं है? इसके विकल्प हैं अमात्य, कोष, दुर्ग, शत्रु। तो जब आप कौटिल्य के सप्तांग सिद्धांत को पढ़ेंगे तो कौटिल्य के सप्तांग सिद्धांत में जो है आ, स्वामी, जनपद, अमात्य, कोष, दुर्ग शामिल है, उसमें शत्रु शामिल नहीं है। तो यहाँ पर विकल्प चार जो है, शत्रु जो है सप्तांग सिद्धांत में शामिल नहीं है। इसका सही उत्तर चार वाला है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा प्लेटो के न्याय सिद्धांत को सही रूप में वर्णित करता है? इसके विकल्प हैं वितरणात्मक, सुधारात्मक, नैतिक, आर्थिक। तो आप कई बार इस प्रश्न को पढ़ चुके हैं कि प्लेटो ने न्याय सिद्धांत में कहा कि जो व्यक्ति जिस काम के लिए बना है वह उसी काम को करे। तो उन्होंने वितरण तो किया, लेकिन उसमें उन्होंने मोरल्टी भी रखी, नैतिकता भी रखी कि व्यक्ति उसी काम को करने से।
जो है अपने जीवन में खुश हो सकता है, वो उसके साथ न्याय हो सकता है। अब एक सैनिक है, अगर हम सैनिक को शासक बना देंगे या उसको उत्पादक बना देंगे तो वो कहीं ना कहीं नैतिकता नहीं है। तो उनका जो वितरण है वो नैतिकता पर आधारित है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है, क्योंकि प्लेटो एक आदर्शवादी विचारक भी हैं, उन्होंने नैतिकता को आधार मानकर ये डिस्ट्रीब्यूशन किया है। वितरणात्मक तो है ही, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं नैतिक मूल्य छिपे पड़े हैं। तो यहाँ पर विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से सर्वप्रथम किसने कहा था कि व्यक्ति स्वार्थी है? इसके विकल्प हैं प्लेटो, मैकियावेली, हॉब्स, रूसो। तो आपने मैकियावेली का एक स्टेटमेंट सुना होगा जिसमें वो कहते हैं human being is highly selfish and self centred to the core, he only seeks his interest, यानी कि वो अपने इंटरेस्ट के लिए काम करता है और does not pay attention to the others, वो दूसरों के अटेंशन पर ध्यान नहीं देता है। उसके जितने भी काम होते हैं वो सेल्फ रिगार्डिंग होते हैं, अदर रिगार्डिंग से उसको कोई मतलब नहीं है। He is always self regarding and not other regarding. तो ये मैकियावेली का स्टेटमेंट है। तो यहाँ पर विकल्प दो मैकियावेली इसका सही उत्तर है कि मैकियावेली ने कहा है व्यक्ति स्वार्थी है। अगला प्रश्न है, यहाँ पर मिलान करना है थिंकर्स और उनके विचारों का। आ, इसको आप हिंदी में देख लीजिए। विचारक हैं Jeremy Bentham, J S Mill, Hegel, T S Green और उनके विचार दिए हैं राष्ट्रराज, स्त्री मताधिकार, लोक कल्याणकारी राज्य, सामान्य हित। तो जब हम बात करते हैं जेरेमी बेंथम की, आप जानते हैं जेरेमी बेंथम उपयोगितावादी विचारक हैं और उनके विचारों में लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा विकसित है, क्योंकि उन्होंने कहा था कि हमें ऐसे जेल बनानी चाहिए जो सुधारक का काम करें, यानी कि वहां पर अगर कोई कैदी रहे तो सुधारक की भूमिका में रहे, जेल जेल ना हो बल्कि वो सुधारक की भूमिका में रहे, तो लोक कल्याणकारी राज्य की बात करते हैं। जे एस मिल ने स्त्री मताधिकार के बारे में, स्त्रियों के अधिकारों के बारे में बात की है। हीगल जो कि एक आदर्शवादी विचारक हैं, वो नेशन स्टेट की बात करते हैं, राष्ट्र राज्य की बात करते हैं। और टी एस ग्रीन जो कि कॉमन गुड की बात करते हैं। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही विकल्प है C B A D, C B A D, C B A D यानी कि विकल्प एक ही इसका सही बैठ रहा है, सी बी ए डी। इसको आप इंग्लिश में भी देख लीजिए, कई बार इंग्लिश में जल्दी पकड़ में आती चीज़ें। हाँ, जेरेमी बेंथम वेलफेयर स्टेट की बात करते हैं, जे एस मिल वोमेन सफरेज की बात करते हैं, हीगल आदर्शवादी विचारक हैं, नेशन स्टेट की बात करते हैं, और टी एस ग्रीन भी आदर्शवादी हैं, वो कॉमन गुड्स की बात करते हैं। अगला प्रश्न है, यह किसने कहा था कि रक्तपात विहीन युद्ध राजनीति है जबकि रक्तपात सहित राजनीति युद्ध है? इसके विकल्प हैं कार्ल मार्क्स, लेनिन, स्टालिन, माओ। ये जो प्रसिद्ध कथन है ये माओ का है, बहुत बेहतरीन कथन है माओ का। वो कहते हैं पॉलिटिक्स इज वॉर.
राजनीति जो है वो एक वॉर है। कैसे वॉर है? रक्तपात विहीन, यानी कि रक्तपात विहीन युद्ध जो है राजनीति है। Politics is a war without bloodshed, while war is a politics, war is a politics with bloodshed, जबकि रक्तपात सहित राजनीति जो है वो युद्ध है। तो इस तरह से बातें रखते हैं। तो विकल्प चार इसका सही उत्तर है माओ के बारे में। अगला प्रश्न है, सुव्यवस्थित समाज, well ordered society is associated with the which of the following, किससे संबंधित है? इसके विकल्प हैं Robert Nozick, John Rawls, Charles Taylor, Michael Sandel. तो एक सुव्यवस्थित समाज की जो बात है वो संकल्पना जो रखी है वो जॉन रॉल्स के द्वारा रखी है। उनकी पुस्तक थ्योरी ऑफ जस्टिस भी है, बहुत ही बेहतरीन पुस्तक है। उन्होंने एक ऐसी सोसाइटी की बात की जो सुव्यवस्थित हो, जो न्याय पर आधारित हो। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है सैंतीसवां, यहाँ पर किताबों के नाम लिखे हैं, हम इनको क्रोनोलॉजिकली ऑर्डर करना है। निम्न पुस्तकों को उनके प्रकाशन के वर्ष के अनुसार कालानुक्रमित कीजिए। जो पुस्तकें हैं अर्थशास्त्र, द प्रिंस, लिवियाथन और रीजन रोमांटिसिज्म एंड रिवॉल्यूशन। तो हम जब अर्थशास्त्र की बात करते हैं वो कौटिल्य ने लिखी है, प्रिंस जो है मैकियावेली ने लिखी, हॉब्स जो है सॉरी लेवियाथन हॉब्स ने लिखी और रीजन रोमांटिसिज्म एंड रिवॉल्यूशन जो है आपके एम एन रॉय ने लिखी। तो रीजन रोमांटिसिज्म एंड रिवॉल्यूशन ये पुस्तक उन्नीस सौ बावन में लिखी गई है। लेवियाथन पुस्तक जो है वो सोलह सौ इक्यावन में लिखी गई है। उसके बाद प्रिंस जो पुस्तक लिखी है वो पंद्रह सौ बत्तीस में लिखी गई थी। और कौटिल्य की पुस्तक जो है वो सेकेंड सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी बीसी में लिखी है। तो वो तो बहुत पुरानी किताबें हैं। तो यहाँ पर हम देखें तो सबसे पहली किताब अर्थशास्त्र लिखी गई है कौटिल्य के द्वारा, फिर द प्रिंस मैकियावेली ने, द लेवियाथन हॉब्स ने, रीजन रोमांटिसिज्म एंड रिवॉल्यूशन जो है वो एम एन रॉय ने लिखी है। तो एक दो तीन चार इसका सही कूट होगा। तो कभी कभी जब आपको किताबों के नाम का वर्ष पता नहीं है तो आप ये आइडिया लगाना कि कौन पहले आया होगा। तो आप सीधी सी बात है, कौटिल्य का काल जो है वो एम एन रॉय, हॉब्स और लेवियाथन, सॉरी हॉब्स और मैकियावेली से काफ़ी आगे का रहा है। मैकियावेली जो है हॉब्स से पहले आया था। इस तरह से आप उनको उनके जब आप पढ़ते हो किताबों में सीक्वेंस को याद रखिएगा कि जब आप पढ़ते हो किताब में, आप सिंपल सी बात है, सुकरात, प्लेटो और हम अरस्तु को पढ़ रहे हैं तो हम सबसे पहले सुकरात को पढ़ते हैं, उसके बाद हम प्लेटो को पढ़ते हैं, फिर हम अरस्तु को पढ़ते हैं। तो इस तरह से उनका सीक्वेंस उनकी किताबों का हमको पता चल जाता है कि कौन सी किताब पहले लिखी गई है। अगला प्रश्न है, उपयुक्तता का सिद्धांत, credo of relevance is associated with the which of the following, वो किससे संबंधित है? इसके विकल्प हैं व्यवहारवाद, उत्तर व्यवहारवाद, प्रत्यक्षवाद, उत्तर प्रत्यक्षवाद। क्रेडो ऑफ रिलीवेंस यानी कि उपयुक्तता का जो सिद्धांत है वह उत्तर व्यवहारवाद से संबंधित है। विकल्प दो इसका सही उत्तर है उत्तर व्यवहारवाद। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने अपने लोकतंत्र के सिद्धांत में लाभ इष्टतमीकरण यानी कि मैक्सिमाइजेशन प्रिंसिपल दिया है, का नियम प्रतिपादित किया है, यानी कि लोकतंत्र के सिद्धांत में, यानी कि अगर हम इसको अंग्रेजी में देखें, maximisation principle in his theory of democracy किसने दी है? इसके विकल्प हैं Karl Marx, G D S Cole, C B Macpherson, J S Mill. तो ये जो दिया है लाभ इष्टतमीकरण यानी कि मैक्सिमाइजेशन का सिद्धांत, वो दिया सी बी मैकफर्सन ने। विकल्प तीन इसका सही उत्तर होगा, सी बी मैकफर्सन। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी रचना सेंट थॉमस एक्विनास से संबंधित नहीं है? इसके विकल्प हैं द रेजिमाइन प्रिंसिपियम थोमा और सोमा थियोलॉजिका, ऑन किंगशिप और चौथी है द सिटी ऑफ गॉड। तो आप जानते हैं the city of God Saint Augustine की किताब है। ऑगस्टाइन ने 426 एडी, 426 एडी में किताब लिखी थी द सिटी ऑफ गॉड। कई बार ये किताब पूछी गई है, सिटी ऑफ गॉड किसने लिखी, ऑगस्टाइन की किताब है। बाकी the Regimen, the on kingship और सोमा थियोलॉजिका, ये सब थॉमस एक्विनास की किताब है। थॉमस एक्विनास को जानते हैं, उन्हें हम मध्यकालीन अरस्तु भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, यूनानी शब्द थ्योरिया का अभिप्राय है। इसके विकल्प हैं सुव्यवस्थित आर्थिक संरचना, सुसंगठित राजनीतिक व्यवस्था, सुकेंद्रित मानसिक दृष्टि और चौथा है व्यवस्थित राज्य प्रणाली। तो यूनानी शब्द थ्योरिया का जो अभिप्राय होता है वो होता है सुकेंद्रित मानसिक दृष्टि। तो यहाँ पर विकल्प तीन जो है इसका सही उत्तर है। इसको थोड़ा अंग्रेजी में देख लीजिए, the Greek word theoria means. तो जो ग्रीक वर्ड थ्योरिया है उसका अर्थ होता है फोकस्ड मेंटल अप्रोच। विकल्प तीन इसका सही उत्तर होगा, फोकस्ड मेंटल अप्रोच। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन राजनीतिक सिद्धांत के पुनरुत्थान से संबंधित नहीं है? आप जानते हैं कुछ विचारकों ने राजनीतिक सिद्धांत के पतन की बात की है, जैसे हम लासलेट की बात करते हैं, डेविड ईस्टन की बात करते हैं, और उन्होंने कहा कि राजनीतिक सिद्धांत का पतन हो गया है। लेकिन कुछ विचारक ऐसे भी हैं जिन्होंने राजनीतिक सिद्धांत के पुनरुत्थान की बात की है। उनमें जो है माइकल ऑक्सफोर्ड, लियो स्ट्रॉस और अल्फ्रेड कोवान, ये सब जो हैं राजनीतिक सिद्धांत के पुनरुत्थान से संबंधित विचारक हैं। लेकिन हन्ना आरेंट जो हैं वो राजनीतिक सिद्धांत के पुनरुत्थान से संबंधित विचारक नहीं है। विकल्प चार इसका सही उत्तर होगा, हन्ना आरेंट। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा मार्क्सवाद का सिद्धांत नहीं है? इसके विकल्प हैं द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, ऐतिहासिक भौतिकवाद, अतिरिक्त मूल्य, समुदाय संघर्ष। जब हम बात करते हैं मार्क्सवाद के सिद्धांतों का तो कार्ल मार्क्स में आपने डायरेक्टिव मेटलिज्म यानी कि द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, हिस्टोरिकल मेटलिज्म और सरप्लस वैल्यू अतिरिक्त मूल्य, इन सबको सुना है। लेकिन उसमें जो है वर्ग संघर्ष का है, ना कि कम्युनिटी संघर्ष। वहां पर समुदाय का संघर्ष नहीं है बल्कि वर्ग का संघर्ष है। तो यहाँ पर जो चौथा है समुदाय संघर्ष, ये जो है मार्क्सवाद का सिद्धांत नहीं है। विकल्प चार इसका सही उत्तर होगा।
थोड़ा सा ये माफ़ कीजिएगा, बयालीसवें क्वेश्चन को थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि मैं समझाने में इसको असफल रहा हूँ। बयालीसवां जो क्वेश्चन है, निम्न में से कौन राजनीतिक सिद्धांत के पुनरुत्थान से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पर हम बात करते हैं राजनीतिक सिद्धांत की जो डिक्लाइन की बात की थी, वो डिक्लाइन की बात डेविड ईस्टन ने की थी, उसके बाद अल्फ्रेड कोबान ने की थी, लासलेट ने की थी, रॉबर्ट डाहल ने की थी। तो इसमें अल्फ्रेड कोबान जो है वो डिक्लाइन की बात करते हैं। माफ़ कीजिएगा, थोड़ा सा जल्दबाजी में व्याख्या गलत हो गई है। जब हम बात करते हैं राजनीतिक सिद्धांत की पुनरुत्थान की, तो पुनरुत्थान करने वाले जो विचारक हैं उनमें माइकल ऑक्सर्ट है, लियो स्ट्रॉस है और हन्ना अरेंट है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो दो होगा। इसको आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अल्फ जो राजनीतिक सिद्धांत के पतन की बात करते हैं उनमें डेविड ईस्टन, अल्फ्रेड कोबा, लॉसलेट और रॉबर्ट डाहल हैं। और राजनीतिक सिद्धांत के उत्थान की जो बात करते हैं उसमें लियो स्ट्रॉस, इजाहा बर्लिन और उसके बाद आपका आ, माइकल ऑसोट और हन्ना अरेंट शामिल हैं। तो इस, इस प्रश्न के लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ, थोड़ा सा जल्दबाजी में हो जाता है। जॉन रॉल्स भी इसमें शामिल हैं, वोलिन भी सेल्डन वोलिन इसमें शामिल है, तो जुवेनल बर्टन डी जुवेनल हैं। तो इस तरह से कई विचारक इसमें शामिल हैं जिन्होंने पुनरुत्थान पुनरुत्थान की बात की है। डेविड ईस्टन, पुनः मैं इसको रिपीट कर रहा हूँ, डेविड ईस्टन, अल्फ्रेड कोबा, लासलेट और रॉबर्ट डाहल, इन्होंने जो है बात की है राजनीतिक सिद्धांत के पतन की। तो यहाँ पर विकल्प दो इसका सही उत्तर होगा। थोड़ा सा जल्दबाजी में प्रश्न की व्याख्या करने में गलती हो गई। चौवालीसवां प्रश्न है, सही मिलान कीजिए। यहाँ पर सूची एक का सूची दो से मिलान करना है। सूची एक में विचारकों के नाम है Lenin, Lenin, Mao, Mahatma Gandhi, Karl Marx और सूची दो में उनके विचार हैं। तो थोड़ा सा हम इसको हिंदी में देख लेते हैं। लेनिन, जब हम बात करते हैं लेनिन की, तो लेनिन ने one step forward two step backward की बात की थी। और जब हम बात करते हैं माओ की, तो ग्रेट लीप फॉरवर्ड की बात करते हैं। तो यानी कि इस प्रश्न को आप इस तरह से कहेंगे, लेनिन का मिलान करेंगे आप, one step forward two step back. जब हम माओ की बात करते हैं, ग्रेट लीप फॉरवर्ड की बात करते हैं। जब हम महात्मा गांधी की बात करते हैं तो उन्होंने ओशन सर्कल की बात की। जब हम कार्ल मार्क्स की बात करते हैं तो उन्होंने अलगाववाद की बात की है। तो इस तरह से बी ए डी और सी, बी ए डी सी इसका सही होगा, बी ए डी सी।
अगला प्रश्न है, यह किसने कहा था कि बंदूक सहित एक व्यक्ति बंदूक रहित सौ व्यक्तियों को नियंत्रित कर सकता है? तो इसके विकल्प हैं कार्ल मार्क्स, लेनिन, स्टालिन, माओ। तो ये जो प्रसिद्ध कथन है वो कथन है लेनिन का। लेनिन ने कहा है कि बंदूक सहित एक व्यक्ति बंदूक रहित सौ व्यक्तियों को नियंत्रित कर सकता है। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, सामाजिक न्याय सोशल जस्टिस के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? पहला है यह राजनीतिक कार्य साधन है। दूसरा यह समानता के मूल सिद्धांत के विरुद्ध है। तीसरा है यह तर्क संगतता से प्राप्त होता है। चौथा है यह न्याय का एकमात्र लक्ष्य है। तो जब हम सोशल जस्टिस की बात करते हैं, सामाजिक न्याय की बात करते हैं, तो it is acquired through rationality, यह तर्कसंगतता से प्राप्त होता है। यहाँ पर विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। तो विकल्प तीन जो है इसका सही उत्तर है। यही न्याय सामाजिक न्याय के बारे में सही है। अब अगर हम और विकल्पों को देखें, यह राजनीतिक कार्य का साधन है, क्या ये राजनीतिक कार्य के लिए हम सामाजिक न्याय करते हैं? यह समानता की मूल सिद्धांत बिल्कुल नहीं। सामाजिक न्याय समानता के मूल सिद्धांत के विरुद्ध नहीं है। जब आप भारतीय संविधान को पढ़ेंगे तो वहां पर समानता के नियम में ही हमने जो है पिछड़े वर्गों को आगे बढ़ाने के लिए, अस्पृश्यता को समाप्त करने के लिए प्रावधान कर रखे हैं। तो समानता के मूल सिद्धांत के विरुद्ध तो है ही नहीं, बिल्कुल गलत है। यह न्याय का एकमात्र लक्ष्य है, बिल्कुल नहीं है। न्याय के और पहलू भी हैं, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और पहलू भी हैं, केवल सामाजिक न्याय ही न्याय का एकमात्र लक्ष्य नहीं है। तो यहाँ पर विकल्प तीन जो है यह तर्कसंगतता से प्राप्त होता है, ये जो है सामाजिक न्याय के संबंध में बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, प्लेटो का न्याय का सिद्धांत एक आलोचना है। पहला है सेफलस, दूसरा है पॉलीमार्क्स, तीसरा है थ्रेसिमैक्स, चौथा है ग्लूकोन। तो जब आप राजनीति विज्ञान को पढ़ोगे तो वहां पर देखना कि प्लेटो ने अपने न्याय सिद्धांत में सेफल्स, पॉलीमार्क्स, थ्रेसिमैक्स और ग्लूकोन इन सब की आलोचना में अपना न्याय सिद्धांत प्रतिपादित किया है। तो यहाँ पर विकल्प चार जो है इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, द एमिल पुस्तक के लेखक कौन है? इसके विकल्प हैं Hobbes, Locke, Rousseau, J S Mill. The Emile, Emile या इमाइल भी उसको बोलते हैं, यह पुस्तक जो है वह जे जे रूसो ने लिखी है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन जॉन स्टुअर्ट मिल के संदर्भ में सही नहीं है? यानी कि हमें बताना है, यहाँ पर चार कथन है, कौन जो है जे एस मिल से संबंधित नहीं है। पहला है वह महिला मताधिकार का प्रारंभिक समर्थक था, दूसरा है वह खुले मतदान का समर्थक था, तीसरा है वह उपयोगितावाद का अंतिम समर्थक था, चौथा है वह स्वेच्छा तंत्रवाद का संस्थापक है। तो जब आप जे एस मिल को पढ़ोगे तो उन्होंने महिला मताधिकार, इसके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, वुमेन सफरेज की बात की है। उन्होंने खुले मतदान और भारित मतदान की बात की है कि मतदान खुला हो और जो पढ़े लिखे लोग हैं, शिक्षित वर्ग के लोग हैं, उनके मत का मूल्य ज़्यादा होना चाहिए। तो भारित मतदान और खुले मतदान का समर्थन किया है। वह उपयोगितावाद का अंतिम समर्थक था। इससे पहले जेरेमी बेंथम, बेंथम के बाद जे एस मिल आए।
उपयोगितावाद के दर्शन को समझाने के लिए। चौथा वाला कि वह स्वेच्छा तंत्रवाद का संस्थापक था, ये बिल्कुल गलत है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो विकल्प चार होगा कि वह स्वतंत्र, ये गलत कथन है जेएस मिल के बारे में। अगला प्रश्न है, किसने कहा कि राज्य यंत्र है, राष्ट्र आध्यात्मिक है? इसके विकल्प हैं श्री अरविंद, बाल गंगा सॉरी महात्मा गांधी, तीसरा है बाल गंगाधर तिलक, चौथा विकल्प है दीनदयाल उपाध्याय। जब हम बात करते हैं राष्ट्र एक यंत्र है, राष्ट्र सॉरी राज्य एक यंत्र है, राष्ट्र आध्यात्मिक है, तो आप जानते हैं कि श्री अरविंद ने, अरविंदो घोष ने जो है स्पिरिचुअल नेशनलिज्म की बात की है, आध्यात्मिक राष्ट्र की अवधारणा को रखा है। तो विकल्प एक श्री अरविंद जो है इसका सही उत्तर है। आज के इस प्रश्न पत्र में जो कि एमफिल पीएचडी का वर्ष 2018 का पेपर है, पेपर में कई प्रश्न हैं जो बहुत अच्छे प्रश्न हैं, आपके परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। इन प्रश्नों को आप ध्यान से देखिएगा। प्रश्न की व्याख्या करने में कई बार त्रुटि हो जा रही है, जैसे बयालीसवें प्रश्न में थोड़ा जल्दबाजी में जब हम प्रश्न को हल करते हैं तो त्रुटियां हो जाती हैं, उसके लिए हम क्षमायाची भी है। आप लोग इसी तरह से हमारे चैनल से अन्य अभ्यास प्रश्न पत्रों को हल कीजिएगा। जो भी कमियां होती हैं आप कोशिश कीजिएगा जितने भी प्रश्न हैं उनको आप इंटरनेट के माध्यम से, अन्य संसाधनों के माध्यम से उनका उत्तर खोजने के प्रयास का प्रयास कीजिएगा। केवल एकमात्र हम ही किसी प्रश्न को समझाने के माध्यम है ऐसा नहीं है, कई माध्यम है जहां से आप प्रश्नों के सटीक और अन्य सरल भाषा में उत्तरों को खोज सकते हैं। हमारा प्रयास है कि हम आपको सरल भाषा में प्रश्नों को समझाएं, लेकिन कभी-कभी त्रुटि हो जाती है, उसके लिए समय अच्छे रहेंगे। और आप इसी तरह से हमारे चैनल से जितने भी PRACTICE SET है उनको हल कीजिए ताकि आपको प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिल सके। आज के इस प्रश्न पत्र में पहले भाग में हमने एक से पचास तक के प्रश्नों का अध्ययन किया है। इसके दूसरे भाग में हम इक्यावन से लेकर सौ तक के प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।